Arvind Kejriwal और उनकी सरकार की ये एक आदत सी बन गई है कि वो अपनी हर विफलता का ठीकरा या तो एलजी या फिर केंद्र सरकार पर फोड़ती है और उसके बाद कोर्ट का रुख करती है। ऐसे ही मामले में Arvind Kejriwal और Saurabh Bhardwaj दोनों को सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ गया भारी। सुप्रीम कोर्ट ने सख्त टिप्पणी करते हुए कहा कि अगर दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री हमें घुमा रहे हैं तो हम ऐसा जुर्माना लगाएंगे कि वह एक मिसाल बन जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने Farishtey Yojana को लेकर दायर याचिका पर सुनवाई के दौरान दिल्ली के उपराज्यपाल से हलफनामा मांगा और कहा कि अगर एलजी से गलती हुई तो हम कहते हैं कि एलजी को हर मुद्दे पर प्रतिष्ठा का मुद्दा नहीं बनाना चाहिए। मामले की सुनवाई के दौरान एलजी की ओर से पेश सीनियर वकील संजय जैन ने कहा, ये पूरी तरह से दिल्ली स्वास्थ्य मंत्रालय का मामला है और एलजी किसी भी फंड में बाधा नहीं है। दिल्ली सरकार द्वारा दिल्ली एलजी पर योजना के लिए भुगतान को रोकने के बारे में शिकायत करते हुए एक याचिका दायर की गई है। एलजी की ओर से पेश संजय जैन ने कोर्ट को बताया कि दिल्ली सरकार ने अपनी याचिका में बेवजह पक्षकार बनाया। हकीकत तो यह है कि इस स्कीम के फंड रिलीज को लेकर एलजी को कुछ लेना देना नहीं। हेल्थ मिनिस्टर के नेतृत्व में एक सोसाइटी को इस पर फैसला लेना होता है। दो जनवरी को हेल्थ मिनिस्टर की अध्यक्षता में सोसाइटी की मीटिंग हुई, जिसमें इस स्कीम के तहत फंड रिलीज किए जाने का फैसला लिया है। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने एएसजी से कहा कि वो इस बारे में दो हफ्ते में हलफनामा दायर करें। अगर ये बात सही पाई जाती है तो हम दिल्ली सरकार पर इस याचिका को दाखिल करने के लिए भारी जुर्माना लगाएंगे। फरिश्ते दिल्ली की योजना के तहत कोई भी शख्स अगर सड़क हादसे में घायल होता है तो उसे निजी अस्पताल में इलाज की सुविधा मिलती है। इसका पूरा खर्च सरकार उठाती है। दिल्ली सरकार ने इसे 2018 में शुरू किया था। हालांकि ये फंड की कमी की वजह से बंद हो गई थी। केजरीवाल सरकार ने आरोप लगाया था कि एलजी कार्यालय फंड रिलीज नहीं कर रहा। इतना ही नहीं, दिल्ली सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका दायर कर योजना फिर शुरू कराने की मांग की थी। सरकार की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने जवाब तलब किया था और इसके पहले मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal 14 दिसंबर को लिखे पत्र में सक्सेना ने कहा कि मैं मूल बात रिकॉर्ड रखना चाहूंगा कि संबंधित योजना और उसका क्रियान्वयन स्वास्थ्य एवं वित्त विभागों के अंतर्गत आता है। ये संविधान के अनुसार पूरी तरह से आंतरिक विषय है, पूर्ण रूप से आपके और आपके मंत्रियों के नियंत्रण में है। उपराज्यपाल ने अपने पत्र में खबरों का हवाला दिया, जिसके अनुसार दिल्ली के वकील ने सुप्रीम कोर्ट के सामने उपराज्यपाल पर सड़क हादसों के शिकार लोगों पर केंद्रित Farishtey Yojana को रोकने का आरोप लगाया। सक्सेना ने कहा कि ऐसे विभाग जो आंतरिक हैं के तहत आने वाली योजनाओं आदि की विफलता का ठीकरा किसी अन्य, कम से कम उपराज्यपाल के सिर फोड़ने की कोशिश कुछ नहीं बल्कि हेकड़ी की पूरी तरह सुनियोजित हरकत है। इसका मकसद जिम्मेदारियों से मुंह मोड़ना और अपनी विफलताओं के लिए दूसरे को दोषी ठहराना है। उपराज्यपाल ने लिखा कि 2022-23 के दौरान Farishtey Yojana में तीन अट्ठानबे लाभार्थी थे, जबकि 2023-24 में सात महीने में तीन हज़ार छह सौ चार हैं। सक्सेना ने कहा कि ये आंकड़े प्रथम दृष्टया न तो इस योजना के रुकने का संकेत देते हैं और न ही गैर भुगतान के आरोपों का समर्थन करते हैं, जैसा कि स्वास्थ्य मंत्री ने आरोप लगाया है। इसमें मुख्यमंत्री ने अपना समर्थन किया है। हकीकत में ये आंकड़े इन दावों को झूठा ठहराते हैं। Report, news of India. Delhi के सीएम Arvind Kejriwal, झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन और बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव के बाद अब छत्तीसगढ़ के पूर्व सीएम Bhupesh Baghel भी ईडी के शिकंजे में फंस गए हैं। महादेव बैटिंग ऐप वालों से प्रोटेक्शन मनी लेने के मामले में Bhupesh Baghel बुरी तरह से फंस गए हैं। इस मामले में ईडी की चार्जशीट में छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री Bhupesh Baghel का नाम शामिल है। माना जा रहा है कि ईडी जल्द ही Bhupesh Baghel को पूछताछ के लिए बुलाएगी। चुनावी साल में Bhupesh Baghel के फंस जाने से कांग्रेस को तगड़ा झटका लगा है। ईडी ने पाँच आरोपियों के खिलाफ चार्जशीट दायर की है, जिसमें शुभम सोनी, अमित कुमार अग्रवाल, रोहित गुलाटी, भीम सिंह और असीम दास का नाम है। ईडी की चार्जशीट में बताया गया कि गिरफ़्तार किए गए आरोपी असीम दास महादेव बैटिंग ऐप के प्रमोटर के लिए भारत में कुरियर का काम करता था। उसके ठिकानों से हाल ही में रेड कर करीब पाँच करोड़ उनतालीस लाख रुपए बरामद किए गए थे। इसके बाद उसकी गिरफ्तारी हुई। अब चार्जशीट में Bhupesh Baghel का नाम आने के बाद से उसकी मुश्किलें बढ़ सकती हैं। चार्जशीट में खुलासा हुआ कि असीम दास ने एजेंसी को बताया कि ये पैसा हाल ही में छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव के दौरान कांग्रेस के नेता और प्रदेश के पूर्व सीएम Bhupesh Baghel के लिए भेजे गए थे। असीम दास ने यह भी कहा कि महादेव बैटिंग ऐप के प्रमोटर की तरफ़ से Bhupesh Baghel को कुल 508 करोड़ रुपए दिए गए थे। असीम दास ने बीते 12 दिसंबर को एक नया बयान दर्ज कराया था और अपने पुराने बयान को गलत बताया था। उसका कहना था कि 5 नवंबर को उसने Bhupesh Baghel के खिलाफ जो दावा किया था, वह गलत था। किसी प्रभावशाली व्यक्ति के दबाव में उसने ऐसा किया था, लेकिन बघेल के सत्ता से बाहर होने के बाद वह फिर से अपने पहले वाले बयान पर लौट आया। ईडी का कहना है कि तीन नवंबर को दास ने पूछताछ में बताया था कि महादेव ऐप के प्रवर्तक शुभम सोनी ने उसे अक्टूबर 2023 में दुबई बुलाया था और कहा था कि उसे नकदी प्रदान की जाएगी, जिसे Bhupesh Baghel को दिया जाना था। इसके बाद 12 दिसंबर को दिए अपने बयान में दास इससे उलट गया। हालाँकि एक बार फिर वो पुराने बयान पर कायम हो गया। चुनाव से पहले ही महादेव सट्टा ऐप मामले में Bhupesh Baghel का नाम सामने आया था, जिस दौरान पूर्व सीएम ने सभी आरोपों का खंडन किया था। उनका कहना था कि तत्कालीन विपक्षी पार्टी बीजेपी अपने राजनीतिक लाभ के लिए ईडी का इस्तेमाल कर रही है और इस मामले में 10 जनवरी को रायपुर अदालत आरोप पत्र पर संज्ञान लेगी। बिहार से लेकर बंगाल तक और यूपी से लेकर पंजाब तक सीट बंटवारे में कांग्रेस को खास सीटें मिलती नहीं दिख रही। ऐसे में उसे सबसे ज़्यादा उम्मीद महाराष्ट्र से है, जहाँ यूपी के बाद सबसे ज़्यादा 48 सीटें हैं। कांग्रेस चाहती है कि वो महाराष्ट्र की ज़्यादा से ज़्यादा सीटों पर चुनाव लड़े, लेकिन मुश्किल Uddhav Thackeray, शरद पवार और प्रकाश अंबेडकर की तरफ़ से है। सीट बंटवारे के फॉर्मूले के हिसाब से Uddhav Thackeray गुट से तेईस सीटें की मांग कर कांग्रेस को पहले से ही मुश्किल में डाल रखा है।
पेच एनसीपी और प्रकाश अंबेडकर की तरफ से भी फंसा है। इन सब के बीच कांग्रेस ने राज्य की सभी सीटों से उम्मीदवारी के लिए संभावित उम्मीदवारों के नाम मांग लिए हैं और इसके बाद से एमवीए में खलबली मच गई है। माना जा रहा है कि कांग्रेस ऐन मौके पर कोई बड़ा खेल कर सकती है। 2019 के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस की अगुवाई वाली गठबंधन को सिर्फ पांच सीटें हासिल हुई थीं, जिसमें चार सीटें एनसीपी और एक सीट कांग्रेस को मिली थी। 2024 के चुनाव के लिए कांग्रेस को राज्य में Uddhav Thackeray के साथ में लोकसभा सीट शेयरिंग करनी है। कांग्रेस ने राज्य की सभी 48 सीटों पर उम्मीदवारों के नाम मांगकर महाविकास अघाड़ी के घटक दलों को डरा दिया है। कांग्रेस के इस कदम पर शिवसेना उद्धव बाल ठाकरे की ओर से प्रतिक्रिया भी सामने आई है। इसमें कहा गया कि सीट शेयरिंग अभी नहीं हुई है, बातचीत जारी है। कांग्रेस ने 10 जनवरी से 48 लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ने के इच्छुक नेताओं के नाम मांगे हैं। हालांकि शिवसेना यूबीटी सांसद Sanjay Raut ने यह दावा किया कि महाराष्ट्र में कांग्रेस, शरद पवार, शिवसेना यूबीटी और प्रकाश अंबेडकर की वंचित बहुजन अघाड़ी यानी वीबीए के बीच सीट बंटवारे को बातचीत को अंतिम चरण में पहुंचा दिया गया है। राउत ने आगे कहा कि पार्टियों के बीच कोई मतभेद नहीं है और कांग्रेस और एनसीपी को वीबीए के एमवीए में शामिल करने पर कोई आपत्ति नहीं। सूत्रों ने बताया कि 3 जनवरी को महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रमुख Nana Patole और Balasaheb Thorat ने नई दिल्ली में राष्ट्रीय पार्टी अध्यक्ष Mallikarjun Kharge और सांसद Rahul Gandhi से मुलाकात की। पटोले ने बाद में राज्य में शहर और जिला अध्यक्षों की इच्छुक उम्मीदवारों के नाम आमंत्रित करने और उन्हें जांच के लिए एमपीसीसी को भेजने के निर्देश दिए। इस कदम से अटकलें शुरू हो गईं कि क्या पार्टी 2024 का चुनाव अकेले लड़ने का फैसला कर चुकी है या अधिक सीटें पाने के लिए Uddhav Thackeray और शरद पवार पर दबाव बनाने के लिए वो रणनीति अपना रही है। 2019 के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस सिर्फ एक सीट जीतने में कामयाब रही थी। चंद्रपुर से बालू धानोरकर जीते थे, उनका हाल ही में निधन हो गया है। 2024 के सीट बंटवारे की चर्चा में दोनों एमवीए सहयोगी अपने 2019 के प्रदर्शन के आधार पर अधिक सीटों की मांग कर रहे हैं। कांग्रेस प्रवक्ता अतुल लोंढे ने अकेले लड़ने की अटकलों को खारिज किया। उन्होंने कहा कि तीन दलों का गठबंधन बरकरार है और सीट बंटवारे के कारण दरार की अफवाहें निराधार हैं। हर संसदीय क्षेत्र से नाम लेना एक प्रक्रिया है। राउत ने कहा कि मैंने सीट बंटवारे पर उच्च स्तरीय समिति पर दिल्ली में वरिष्ठ नेताओं के साथ चर्चा की है। जल्द ही हम खड़गे द्वारा गठित पैनल के साथ बैठेंगे। कांग्रेस के साथ सीट बंटवारे पर हमारी बातचीत होगी। हम पार्टियों के बीच कोई टकराव नहीं देख सकते। कांग्रेस पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व लोकसभा चुनाव से पहले वीबीए को एमवीए में शामिल करने की इच्छुक है और इसे एनडीए विरोध मतों का विभाजन रुकेगा।
दागी पुलिस अधिकारी को ईडी से बचाने के लिए Mamta Banerjee ने सारी रात धरना दिया था। फिर Mamta Banerjee की पार्टी के गुंडों ने सीबीआई के दफ्तर पर पथराव किया और अब छापा मारने गए ईडी के अधिकारियों पर जानलेवा हमला। इस खुल्लम खुल्ला गुंडागर्दी पर जैसे ही राज्यपाल CV Anand Bose ने कहा कि हम बंगाल में बनाना लोकतंत्र नहीं बनने देंगे और जल्द ही संवैधानिक कदम उठाएंगे, Mamta Banerjee की सरकार के हाथ पांव फूल गए। बंगाल की जो पुलिस अब तक टीएमसी के कार्यकर्ता की हिंसा के और आगजनी को किनारे बैठकर देखा करती थी, उस पुलिस ने संज्ञान लेते हुए एक नहीं तीन तीन एफआईआर दर्ज कर ली। और बड़ी बात यह, और उसने Mamta Banerjee के खास गुंडे Shahjahan Sheikh को भी गिरफ्तार कर लिया। ये वही Shahjahan Sheikh है जिसके घर ईडी के अधिकारी छापा मारने गए थे और बदले में उसी ने तीन चार सौ लोगों की भीड़ जुटाकर उन पर हमला कर दिया। एक एफआईआर ईडी ने दर्ज कराई तो वहीं दूसरी FIR team leader Shahjahan Sheikh की तरफ से दर्ज कराई गई, जिसमें बिना कोई दस्तावेज दिए घर का ताला तोड़ने का आरोप लगाया गया। तीसरी एफआईआर बंगाल पुलिस ने खुद दर्ज की। ये पुलिस ने स्वतः संज्ञान लेकर दर्ज की है। ये एफआईआर पुलिस ने मीडिया संस्थाओं द्वारा हमले की शिकायत के बाद दर्ज की। ईडी ने हमले के बाद बंगाल में राशन घोटाला को लेकर अपनी कार्रवाई जारी रखी। ईडी की टीम ने छह जनवरी की सुबह टीएमसी के एक नेता और बोनगांव नगर पालिका शंकर आद्या को अरेस्ट किया। आद्या और Shahjahan Sheikh दोनों नेता पूर्व खाद्य मंत्री ज्योति प्रकाश मलिक के करीबी बताए जाते हैं। पश्चिम बंगाल में एक दिन पहले 5 जनवरी को राशन घोटाला मामले में टीएमसी नेता Shahjahan Sheikh के घर पहुंची थी, तब हमले की घटना की गई, जहां Shahjahan Sheikh समर्थकों ने ईडी अधिकारियों की गाड़ियों पर पथराव किया था। इसमें कुल तीन अधिकारियों को चोट भी आई थी। इसके बाद राज्य की राजनीति गर्मा गई। विधानसभा में नेता विपक्ष Suvendu Adhikari और राज्य कानून व्यवस्था की स्थिति चरमरा जाने का आरोप लगाते हुए राष्ट्रपति शासन की मांग की। कांग्रेस नेता Adhir Ranjan Chowdhury ने भी Mamta Banerjee की सरकार पर हमला बोला और कहा, अभी तो हमला हुआ है, आने वाले दिनों में जान भी जा सकती है। इस मुद्दे पर पश्चिम बंगाल के राज्यपाल ने कहा कि ये संवैधानिक कदम उठा सकते हैं। हमले में घायल हुए ईडी अधिकारियों से बीजेपी विधायकों ने मुलाकात की और हालचाल जाना। पार्टी नेता प्रतिपक्ष Suvendu Adhikari ने इसकी जानकारी दी। अधिकारी ने बताया कि मैं जिलों में पूर्व निर्धारित कार्यक्रमों में व्यस्त हूं, इसलिए बीजेपी की ओर से अधिवक्ता अंबिका रे, विधायक कल्याणी बिमान घोष, विधायक पुरसुराह ने कोलकाता के निजी अस्पताल का दौरा किया। उन्होंने वहां पर गंभीर रूप से घायल ईडी अधिकारियों से मुलाकात की और हालचाल लिया। अधिकारी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा कि हम प्रार्थना करते हैं कि बहादुर और कुशल अधिकारी शीघ्र स्वस्थ होकर यथाशीघ्र पश्चिम बंगाल से भ्रष्टाचार को खत्म करने के अभियान में शामिल हों। मेरा दृढ़ विश्वास है इस भयावह स्थिति के लिए जिम्मेदार लोगों को शीघ्र न्याय के कटघरे में लाया जाएगा। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में Satyendra Jain को गिरफ्तार होने के बाद महीनों तक Arvind Kejriwal ने उन्हें बिना विभाग का मंत्री बनाए रखा। केजरीवाल से जैन का इस्तीफा तब लिया गया जब शराब घोटाला मामले में Manish Sisodia की गिरफ्तारी हो गई। लेकिन पंजाब के सीएम Bhagwant Mann ने तो केजरीवाल से भी दो कदम आगे निकलकर उन्होंने दो साल कैद की सजा पाए Aman Arora से इस्तीफा लेना तो दूर, उन्हें मंत्री तक बना रखा है। इतना ही नहीं, अब सजा प्राप्त Aman Arora को 26 जनवरी को तिरंगा फहराने का जिम्मा भी दे दिया गया। भगवंत मान की इस हरकत से नाराज राज्यपाल बनवारीलाल पुरोहित ने करारा पत्र लिखकर भगवंत मान से जवाब तलब किया। गवर्नर ने आरोपों में घिरे Aman Arora को लेकर पंजाब सरकार को घेरा और कानूनी प्रक्रिया की अवहेलना के आरोप लगाए। पंजाब गवर्नर ने एक पत्र के जरिए पंजाब सरकार से Aman Arora पर लगे आरोपों के बारे में स्पष्टीकरण मांगा। पंजाब सरकार के मंत्री Aman Arora को दो साल की कैद की सजा मिलने के बावजूद पद से न हटाने पर राज्यपाल पुरोहित ने सवाल खड़े किए। गवर्नर ने भगवंत मान को चिट्ठी लिखकर Aman Arora के 26 जनवरी को अमृतसर में तिरंगा फहराने का मौका देने को भी गलत करार दिया। गवर्नर ने सीएम को इस बारे में विस्तृत रिपोर्ट देने को कहा। राज्यपाल ने कहा कि उनकी जानकारी में आया कि 21 दिसंबर 2023 को अदालत ने अरोड़ा को दोषी ठहराते हुए दो साल की सजा सुनाई। उच्च न्यायालय द्वारा अभी तक उनकी सजा पर रोक नहीं लगाई गई है। राज्यपाल ने कहा कि लिली थॉमस बनाम भारत सरकार केस में सर्वोच्च न्यायालय के फैसले के अनुसार विधानसभा का सदस्य यदि ट्रायल कोर्ट दोषी ठहराया जाता है तो दो साल से कम अवधि के लिए कारावास की सजा नहीं सुनाई जाती है, तो उसकी विधानसभा की सदस्यता समाप्त हो जाती है। पुरोहित ने Aman Arora द्वारा 26 जनवरी को राष्ट्रीय ध्वज फहराने पर भी सवाल उठाया। उन्होंने पत्र में लिखा कि गणतंत्र दिवस जैसे महत्वपूर्ण दिन एक अयोग्य विधायक को राष्ट्र का प्रतीकात्मक प्रतिनिधित्व सौंपने का कृत्य न केवल कानूनी प्रणाली की पवित्रता को कमजोर करता है, बल्कि सरकार की नैतिकता प्रति प्रतिबद्धता के बारे में नागरिकों को एक अस्थिर संदेश भेजता है। राज्यपाल ने कहा कि यह देश के सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन न करने से जुड़ा एक गंभीर मामला है और क्या उन्हें इस पूरे मामले पर एक विस्तृत रिपोर्ट मिल सकती है। दूसरी ओर पंजाब विधानसभा स्पीकर कुलतार सिंह संधवा ने Aman Arora की विधानसभा सदस्यता रद्द करने की अकाली दल की मांग के बारे में कहा कि इस प्रकरण में कानून अपना काम करेगा। साथ ही उन्होंने कहा कि अभी उनके पास इस मामले की कोई आधिकारिक सूचना नहीं है। अब जब भी सूचना आएगी उस पर विधानसभा के नियम कायदों के अनुसार कार्रवाई होगी। पंजाब के कैबिनेट मंत्री Aman Arora सहित नौ लोगों को सुनाम कोर्ट ने दो साल के कैद की सजा सुनाई थी। पंद्रह साल पुराने केस में सुनाई गई सजा, जिसमें उनके जीजा राजिंदर दीपा ने घर में घुसकर हमला करने का आरोप लगाया था। आईपीसी की धारा चार सौ बावन, एक सौ अड़तालीस के तहत सभी आरोपियों को दो साल की सजा और धारा तीन सौ तेईस और एक सौ उनचास के तहत एक साल की सजा सुनाई गई थी। Bureau report, news of India. इंडी गठबंधन के दो दल टीएमसी और कांग्रेस सीट बंटवारे को लेकर आमने सामने हैं। Adhir Ranjan Chowdhury के उकसावे वाले बयानों के बावजूद टीएमसी इंडी गठबंधन के साथ तो, लेकिन कांग्रेस को देने के लिए उसके पास ज्यादा सीटें नहीं हैं। टीएमसी ने कांग्रेस को पहले दो सीटों का ऑफर दिया था, लेकिन टीएमसी कांग्रेस को ज्यादा से ज्यादा चार सीटें दे सकती है। इस खींचतान के बीच टीएमसी ने कहा कि पश्चिम बंगाल में सीट बंटवारे को लेकर कांग्रेस के लिए उसका दिल खुला है, लेकिन अगर बात नहीं बनी तो वो अकेले चुनाव लड़ने को तैयार है। मतलब साफ है कि कांग्रेस अगर टीएमसी के हिसाब से सीट बंटवारे के लिए तैयार नहीं होती है तो इससे Mamta Banerjee को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। इसी वजह से तृणमूल कांग्रेस के नेता Sudeep Bandopadhyay ने कहा कि सीट बंटवारे के बारे में कांग्रेस के स्थानीय नेता क्या सोच रहे हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अंतिम निर्णय दोनों दलों के शीर्ष नेताओं द्वारा लिया जाएगा। उन्होंने कहा कि हमारे नेता Mamta Banerjee पहले ही कह चुकी हैं कि कांग्रेस के लिए हमारा दिल खुला है, अब वे क्या करेंगे ये उन पर निर्भर है। पश्चिम बंगाल में गठबंधन होगा या नहीं, इसका फैसला सोनिया गांधी और Mamta Banerjee करेंगी। स्थानीय कांग्रेस नेता क्या सोचते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। सुदीप की ये टिप्पणी Adhir Ranjan Chowdhury के उस बयान के दो दिन बाद आई जिसमें उन्होंने कहा था कि उनकी पार्टी बंगाल की सत्तारूढ़ पार्टी से सीट की भीख नहीं मांगेगी। तृणमूल कांग्रेस के सूत्रों का कहना है कि पार्टी पश्चिम बंगाल में गठबंधन के लिए तैयार है, लेकिन जरूरत पड़ने पर वो अकेले भी चुनावी मैदान में उतर सकते हैं। 2019 के चुनाव में तृणमूल कांग्रेस ने 22, कांग्रेस ने दो, बीजेपी ने 18 सीट हासिल की थी। लोकसभा में कांग्रेस के नेता Adhir Ranjan Chowdhury ने मुर्शिदाबाद जिले की बहरामपुर सीट से जीत दर्ज की थी और पूर्व केंद्रीय मंत्री अबू हासिम खान चौधरी ने पड़ोसी मालदा जिले की मालदा सीट से लगातार तीसरी जीत हासिल की थी। तृणमूल कांग्रेस अध्यक्ष बनर्जी ने इससे पहले पश्चिम बंगाल में तृणमूल कांग्रेस, कांग्रेस और वाम दल के बीच गठबंधन का भरोसा जताया था। इस प्रस्ताव को उनके धुर विरोधी मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी ने तत्काल खारिज कर दिया और कांग्रेस के कुछ नेताओं ने इसकी आलोचना की थी। कुछ दिन बाद उन्होंने दोनों दलों पर बीजेपी के साथ हाथ मिलाने का आरोप लगाते हुए कहा कि ये तृणमूल कांग्रेस ही है जो पश्चिम बंगाल में भगवा खेमे का मुकाबला करेगी। तृणमूल कांग्रेस ने इससे पहले 2001 के विधानसभा चुनाव, 2009 के लोकसभा चुनाव, 2011 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के साथ गठबंधन किया था। Bureau report, newsofindia.